सभी को मेरा प्रणाम। आज का हमारा टॉपिक है nadi shodhan pranayama. योग में एक ऐसा प्राणायाम जो संपूर्ण रोगों में लाभकारी है। ऐसा कोई रोग नहीं जो nadi shodhan pranayama का अभ्यास करने से ठीक नहीं हो, सभी रोगों में ये लाभ करता है। हमारे शरीर में उपनिषदों के अनुसार लगभग 72 करोड़ 72 लाख 10,210 नाड़ियाँ, और इन समस्त नाड़ियों को परिशुद्ध करता है nadi shodhan pranayama. इसके नाम से ही आपको विदित हो जाता है, नाड़ी शोधन, नाड़ियों को शुद्ध करने के लिए प्राणायाम। जब हमारे शरीर में नाड़ियां शुद्ध होती हैं तो हम आरोग्य को प्राप्त करते हैं। हमारी शरीर में ब्लड का सर्कुलेशन ठीक रहता है, हमारे सारे शरीर की क्रियाएं ठीक से कार्य करती हैं। तो nadi shodhan pranayama बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप कोई प्राणायाम नहीं करते तो आप केवल nadi shodhan pranayama भी यदि 5 मिनट से लेकर और 21 मिनट तक धीरे धीरे अभ्यास को बढ़ाते जाएं, अपने शरीर की क्षमता के अनुसार धीरे धीरे आप इसे करें तो समस्त रोगों में आपको लाभ होगा। मानसिक तनाव दूर होगा, स्किन की प्रॉब्लम्स दूर होंगी, डायबिटीज़ हो, हार्ट ब्लॉकेज हो, माइग्रेन हो, सभी रोगों में आप इसे किसी भी रोग में कर सकते हैं। तो nadi shodhan pranayama, इसको आप ध्यान से देखें कैसे करेंगे, इसकी सही विधि को समझें और फिर इसका अभ्यास करें। आप सबसे पहले प्राणायाम मुद्रा बनाएंगे। अपने फर्स्ट और सेकंड फिंगर को अंगूठे के बेस में टच करें। अंगूठे से अपने दाएं नासिका छिद्र को, अपने राइट नोस्ट्रल को बंद करें। लेफ्ट नोस्ट्रल से धीरे धीरे श्वास को अंदर लें। श्वास को लेने के बाद बंद लगाएं, बंद जालंधर बंद, गर्दन को थोड़ा सा नीचे की ओर इस प्रकार से झुकाएंगे, चिन्ह को कंठ से टच करें, अधिक नीचे नहीं झुकाएंगे गर्दन को। और दूसरा मूल बंद, अपने नाभि से नीचे के भाग को ऊपर की ओर संकुचित करेंगे। कुछ समय रोकें, फिर बंद हटाएं, राइट से श्वास को धीरे धीरे बाहर छोड़ें, फिर राइट से श्वास लें, फिर से बंद लगाएं। अंतः कुंभक करते हुए जालंधर बंद और मूल बंद दोनों बंदों का प्रयोग करेंगे। इसमें कुंभक कहते हैं श्वास को रोकना। जब अंदर रोकते हैं तो अंतः कुंभक, फिर कुंभक हटाएं और बंद हटाते हुए श्वास को बाहर छोड़ो। इस प्रकार से ये एक चक्र होता है इसका। लेफ्ट नोस्ट्रल से श्वास लेना प्रारंभ करते हैं, रोकते हैं श्वास को, बंद लगाते हैं, फिर राइट से श्वास को बाहर छोड़ते हैं धीरे धीरे। राइट से श्वास लेते हैं, फिर कुंभक करते हैं, बंद लगाते हैं, बंद हटाते हैं, फिर लेफ्ट से श्वास को बाहर छोड़ते हैं। तो ये एक पूरा चक्र होता है। हमारी जो इंडा और पिंगला, ये दो मुख्य नाड़ियां, इन दोनों नाड़ियों को nadi shodhan pranayama का अभ्यास करने से एक्टिवेट किया जा सकता है। ये दोनों नाड़ियां हमारे संपूर्ण शरीर के आरोग्य को निर्धारित करती हैं, हमारे शरीर के ताप कर्म को संतुलन में रखती हैं और हमारी बॉडी की ऊर्जा को भी ये दोनों नाड़ियां ही संचालित करती हैं। तो इन दोनों नाड़ियों पर आप फोकस करो। प्राणायाम करते हुए, नाड़ी शोधन का अभ्यास करते हुए अपने लेफ्ट साइड इंडा नाड़ी, स्पाइन के लेफ्ट साइड पूरा इंडा नाड़ी, राइट साइड स्पाइन के पिंगला नाड़ी, इन दोनों नाड़ियों पर आप फोकस करते हुए nadi shodhan pranayama का अभ्यास करेंगे। 5 मिनट से लेकर 21 मिनट तक अभ्यास को धीरे धीरे बढ़ाना है। ध्यानपूर्वक करेंगे, अपने नाड़ियों पर पूरा ध्यान, अपने प्राण के ऊपर पूरा ध्यान, प्राण शक्ति को महसूस करेंगे। अपने जब आप श्वास को अंदर रोकेंगे तो प्राण शक्ति का अनुभव करो। जितना समय श्वास को लेने में लगता है उतना ही समय आप श्वास को प्रारंभ में रोकें और उतने ही समय में श्वास को बाहर छोड़ने का अभ्यास करें। ये प्रारंभिक स्थिति में जब आप नाड़ी शोधन का अभ्यास करते हैं तो इस प्रकार से आप इसको करें तो निश्चित रूप से आपको बहुत अधिक लाभ होगा और आपके संपूर्ण रोगों का समन होगा नाड़ी शोधन का अभ्यास करने से, और भविष्य में आप बीमार नहीं होंगे। यदि आप नाड़ी शोधन का अभ्यास करते हैं तो आप काफ़ी हद तक प्रोटेक्ट हो जाते हैं। प्राण शक्ति ही हमारे शरीर को चलाती है, हमारे जीवन को गति देती है। तो नाड़ी शोधन ये आपके प्राण की शक्ति को बढ़ाता है। आप इसका अभ्यास ज़रूर करें। आप सभी लोग स्वस्थ रहें, निरोग रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम फिर जल्द मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में। आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें क्योंकि यह प्राणायाम बहुत ही महत्वपूर्ण है और सभी इसका लाभ लें। आप सभी के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। ओम शांति।
Subscribe करिए yog guru Rajesh चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारी लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए।